Top four best Motorola smartphones under twenty thousand rupees. तो अगर आप भी दस से बीस हज़ार रुपीज़ की बजट प्राइसेज में एक बढ़िया सा मोटोरोला का स्मार्टफोन ढूंढ रहे हैं, जहां पर आपको अच्छे खासे स्पेसिफिकेशंस के साथ साथ ऑलराउंडर स्पेसिफिकेशंस काफ़ी कमाल के देखने को मिल जाए और मोटोरोला खासकर जानी भी जाती है कम बजट प्राइसेज में अच्छे खासे स्पेसिफिकेशंस देने के लिए। सो प्रॉपर पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए बने रहेगा वीडियो में लास्ट तक। और हाँ, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो कर लीजिए ताकि आपको फ्यूचर के भी अपडेट्स मिलते रहें। तो बिना किसी तरीके चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर हम बात करें हमारी लिस्ट के सबसे पहले स्मार्टफोन के बारे में, तो वो हमने रखा है मोटो की तरफ से आने वाला Moto G fourteen four G smartphone. और ये स्मार्टफोन मेनली हमने उन लोगों के लिए रखा है जिनका जो बजट है अंडर नाइन थाउजेंड रुपीज़ है, तो वो लोग इस स्मार्टफोन को कंसीडर कर सकते हैं। अगर आपको इस बजट का एक one of the best Motorola का स्मार्टफोन परचेज करना है, because इस स्मार्टफोन में भी स्पेसिफिकेशंस बजट रेंज के अकॉर्डिंग अगर बात करें काफ़ी अच्छे देखने को मिल जाते हैं। अगर डिटेल से इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए Unisoc Tiger T six hundred sixteen का एक टू गीगाहर्ट्ज़ पे clocked octa core four G processor देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आपको फोर जी बी रैम सपोर्ट के साथ maximum one hundred twenty eight G B तक की इनबिल्ट मेमोरी भी देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा वहीं पर आपको बैटरी के तौर पर भी फाइव थाउजेंड एम एच की काफी बढ़िया बड़ी बैटरी के साथ मैक्सिमम ट्वेंटी वाट तक का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। डिस्प्ले के तौर पर अगर बात करें तो डिस्प्ले के तौर पर आपको यहाँ पर सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की एक I P S L C D panel के साथ एक काफी बढ़िया full H D plus display देखने को मिल जाती है, जो कि सिक्स हंड्रेड निट्स की पीक ब्राइटनेस पे वर्क करती है। इसके अलावा आपको सिक्सटी एच तक का रिफ्रेश रेट सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। एंड वहीं एट द एंड अगर बात करें इसके फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको फिफ्टी प्लस टू मेगा पिक्सल का एक काफी बढ़िया डुअल लेयर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, जो कि इस बजट के हिसाब से काफी बढ़िया है। और सामने की तरफ भी आपको 8 मेगापिक्सल का एक काफी बढ़िया सेंसर देखने को मिल जाएगा। तो आप इस स्मार्टफोन को कंसीडर कर सकते हैं अगर आपको बजट इतना है, बट अगर आपको बजट और ज्यादा है तो आप लिस्ट में आने वाले नेक्स्ट स्मार्टफोन का वेट कर सकते हैं, जिनके बारे में आगे चल के हम discuss करेंगे। इसके बाद चलिए अब बात करते हैं हमारी लिस्ट के थर्ड नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में, जो कि हमने रखा है मोटो की तरफ से आने वाला Moto G sixty four five G smartphone. और ये एक मोटोरोला का लेटेस्ट फाइव जी स्मार्टफोन है, तो आप इस स्मार्टफोन को कंसीडर कर सकते हैं अगर आपका बजट फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज है तो। तो अगर डिटेल से discuss करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए मेनली मीडियाटेक डायमेंसिटी सेवन थाउजेंड ट्वेंटी five का एक 2.5 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक काफी पावरफुल ऑक्टा कोर 5G processor देखने को मिल जाता है, जहां पर आपको एट जीबी रैम सपोर्ट के साथ मैक्सिमम वन हंड्रेड ट्वेंटी eight GB तक की इनबिल्ट मेमोरी भी देखने को मिल जाएगी। सो बजट रेंज के अकॉर्डिंग आपको परफॉर्मेंस के लिए प्रोसेसर काफी पावरफुल देखने को मिल जाता है। इसके बाद अगर बात करें वहीं पे बैटरी के बारे में, तो यहाँ पर आपको बैटरी भी काफी पावरफुल देखने को मिल जाती है, because आपको यहाँ पर सिक्स थाउजेंड एम एच की काफी बढ़िया बड़ी बैटरी के साथ मैक्सिमम थर्टी थ्री वाट तक का टर्बो पावर चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलता है। इसके अलावा वहीं पर अगर बात करें डिस्प्ले की, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की एक काफी बढ़िया I P S L C D panel देखने को मिल जाएगी, जो कि ten eighty into twenty four hundred pixels की होगी। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो four hundred five P P I pixel density पे वर्क करती है। इसके अलावा यहाँ पर आपको कॉर्निंग की गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगी।
और स्मूथ एक्सपीरियंस 120 ट्वेंटी तक का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। So overall specifications budget range के अकॉर्डिंग इस स्मार्टफोन के काफी बढ़िया है। तो अगर आपका बजट फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज है तो ये स्मार्टफोन आपके लिए काफी बढ़िया रहेगा। इसके बाद चलिए अब बात करते हैं हमारी लिस्ट के नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो कि हमने रखा है मोटो की तरफ से आने वाला Moto G eighty four five G smartphone. और ये स्मार्टफोन मेनली उन लोगों के लिए है जिनका जो बजट है एटीन नाइनटीन थाउजेंड रुपीज के तकरीबन है और वो उस बजट में एक मोटो का बढ़िया सा स्मार्टफोन परचेज करना चाहते हैं, तो उनके लिए ये स्मार्टफोन बेस्ट चॉइस होगी। तो अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो ये जो स्मार्टफोन है ये भी out of the box Android 13 पर ही वर्क करता है, because ये Motorola की तरफ से अभी लेटेस्ट लॉन्च करा गया है। एंड वहीं अगर परफॉर्मेंस के तौर पर अगर बात करें तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए Qualcomm Snapdragon 695 का एक 2.2 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक ऑक्टा कोर 5G processor देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको ट्वेल्व जीबी तक की RAM support and two hundred fifty six GB की इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिल जाती है। और इसके अलावा आपको फाइव थाउजेंड एम एच की काफी बड़ी बैटरी के साथ 30 वाट का टर्बो पावर चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। इसके बाद वहीं पे अगर बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर 6.55 इंचेस की एक पी ओ एल ई डी पैनल देखने को मिल जाती है, जो कि ten eighteen to twenty four hundred pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो four hundred five P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर भी आपको थर्टीन हंड्रेड निट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सो डिस्प्ले वाइज आपको यहाँ पर भी कंटेंट क्वालिटी काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिलेगी जब भी आप कोई कंटेंट कंज्यूम करोगे। इसके बाद एट the end अगर बात करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको 50 प्लस एट मेगापिक्सल का डुअल लेयर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है विद ओ I S support. और आप यहाँ से मैक्सिमम टेन एटी पी में अपनी वीडियोस को थर्टी एफ पी एस पर इजिली फुल एच डी में रिकॉर्ड कर सकते हैं। एंड वहीं सामने की तरफ भी आपको सिक्सटीन मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा मिल जाता है। इसके बाद चलिए फाइनली अब बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट के फर्स्ट नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में, जो कि हमने रखा है मोटो की तरफ से आने वाला Moto Edge fifty fusion smartphone और एक रखा है Moto Edge fifty Neo five G smartphone. आप दोनों में से किसी भी स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं। दोनों ही स्मार्टफोन के लिए आपको ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज से थोड़ा सा अपना बजट बढ़ाना पड़ेगा। तो अगर आप थोड़ा सा बजट अपना बढ़ा सकते हैं तो आप इन दोनों स्मार्टफोन में किसी भी स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं। अगर डिटेल से बात करें इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो ये जो स्मार्टफोन है वो out of the box Android 13 पर ही वर्क करता है। एंड वहीं अगर बात करें परफॉर्मेंस के लिए इसके प्रोसेसर की, तो यहाँ पर आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी 7030 का तो एक टू पॉइंट फाइव गीगाहर्ट्ज़ पे clock powerful octa core five G processor देखने को मिलता है, जो कि eight G B RAM support and one hundred twenty eight G B inbuilt memory के साथ देखने को मिलता है। इसके अलावा वहीं पर आपको बैटरी के तौर पर भी फाइव थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी के साथ सिक्सटी एट वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाती है। सो आपको जो स्मार्टफोन है लगभग 30 से 40 मिनट में zero to hundred percent full charge हो जाएगा। एंड इसके बाद अगर वहीं पे बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर सिक्स पॉइंट फाइव फाइव इंचेस की एक P O L E D display देखने को मिलती है, जो कि ten eighty to twenty four hundred pixels की है। और यह जो डिस्प्ले पैनल है वो 402 ppi pixel density पे वर्क करती है। इसके अलावा आपको यहाँ पर H D R ten plus का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, थर्टीन हंड्रेड निट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है एंड एक कर्व डिस्प्ले डिजाइन देखने को मिलता है, जो कि इस बजट में बहुत ही कम स्मार्टफोन्स आपको देखने को मिलते हैं जो कि कर्व डिस्प्ले डिजाइन के साथ आते हैं। एंड इसके साथ साथ आपको यहाँ पर 144 हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, जो कि इस बजट के शायद ही किसी स्मार्टफोन में आपको देखने को मिले। सो बजट रेंज के अकॉर्डिंग बाकी सारे स्पेसिफिकेशंस काफ़ी लाजवाब देखने को मिल जाते हैं। वहीं पे अगर बात करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको 50 मेगापिक्सल प्लस 13 मेगापिक्सल का डुअल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिलता है विद ओ I S support. और आप यहाँ से मैक्सिमम फोर के क्वालिटी में अपनी वीडियोस को 30 एफ पी एस पर अल्ट्रा एच डी में रिकॉर्ड कर सकते हैं। एंड इसके साथ साथ आपको 32 मेगापिक्सल का एक सामने की तरफ भी सेंसर देखने को मिल जाता है। So at the end of this video I hope कि आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। तो अगर कुछ भी आपको सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को सिंपली कर दीजिएगा लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो तब तक के लिए राधे राधे।